हिंदुस्तान के प्रधानमंत्री को नैतिकता के आधार पर इस्तीफा दे देना चाहिए। नहीं चाहिए ऐसा प्रधानमंत्री जिसको अपने देश के लोगों की चिंता नहीं है, चौकीदार को नहीं बैठाया है, आज सत्ता में हिस्सेदार को बैठा। क्लीन देखिए, इनकी झुंझलाहट है और आए ये, इनको हम जवाब दे देंगे कि चंद भर मुट्ठी भर तानाशाह और उनकी जो है तानाशाह फौज किसान को नहीं रोक सकती है। दुस्साहस भी मत कर देना किसान को हाथ लगाने की, क्योंकि किसान अगर अपना मर्यादा भूल गए, अपने बांध को लांग गया, तो मैं समझता हूं कि बहुत सी सरकारों को अगर किसान ने बनाया है तो उखाड़ कर फेंक भी देगा, उखाड़ कर फेंक भी देगा। कि क्या कीड़ा काट रहा है सरकार को कि हम शांतिपूर्ण हैं, अहिंसक हैं, फिर भी हमें हटाने के।
नमस्कार दोस्तों, मैं सोनू सिंह और आप लोग देख रहे हैं Ds4 News। इस वक्त हम मौजूद हैं गाजीपुर बॉर्डर पे। हालांकि जो है किसान आंदोलन जो है अब फिर से तेज़ी से बढ़ता हुआ जा रहा है। हालांकि कुछ दिनों से ये खबरें सामने आ रही हैं कि ऑपरेशन क्लीन स्वीप के तहत देखा जा रहा है, उठाया जाएगा, सफाया होगा और जितने भी दिल्ली के बॉर्डरों पे जो किसान आंदोलन चल रहा है अब वो वापस बोरिया बिस्तरा समेट करके जो है घर चले जाएंगे। आइए बातचीत करते हैं अतुल त्रिपाठी जी से कि क्या रणनीति है, क्या व्यवस्था बना रखे हैं, क्या इनकी बात हुई है किसान नेताओं से, किस तरीके से पूरा आंदोलन अब चलने वाला है। आपका स्वागत है Ds4 News में। सर, ऑपरेशन क्लीन स्वीप के तहत जो ऑपरेशन चलाया जा रहा है, क्या लगता है कि किसान आंदोलन यूं ही चला जाएगा घर?
देखिए, हमारे यहाँ कहावत है कि खिसियानी बिल्ली खंभा नोचे, तो ये सरकार हार चुकी है। इसने सारे हथकंडे अपना लिए, इसने सभी साजिश की, कुचलने की साजिश की, यहाँ आग लगाने की साजिश की, यहाँ अपने गुंडों को भेज करके दंगे भड़काने की साजिश की, लेकिन ये सरकार विफल रही है और कहीं ना कहीं इस सरकार की ये मानसिक हार रही है। कुछ ना कर पाने की झुंझलाहट जो है इस सरकार में, उसको दर्शाता है। मैं समझता हूँ कि लगातार अगर कोई व्यक्ति जो आज किसानों के इस पूरे देश में एक अकेला खड़ा हुआ नेता है या किसानों के उससे उम्मीद है, तो वो अकेला राकेश टिकैत है। वो अकेला राकेश टिकैत है जो संघर्ष कर रहा है और हम उनका साथ दे रहे हैं। मैं समझता हूँ कि आज 300 से अधिक किसानों के मृत्यु के बाद भी अगर ये सत्ता में बैठे हुए सर्वोच्च शिखर पर संवेदनहीन प्रधानमंत्री अगर इस बात को नहीं समझ पाते हैं, तो मैं समझता हूं कि ये देश बहुत ही बड़े अंधकार में जा रहा है, बहुत ही बड़े खतरे में जा रहा है।
लेकिन अतुल त्रिपाठी जी, आप पढ़े लिखे युवा नेता बन चुके हैं, आप एक बात बताइए कि क्या मानवता के आधार पर ये नहीं लगता आपको कि जहां देश जो है इतनी बड़ी महामारी से जूझ रहा है, तो आपको भी दो कदम जो है सामने आ करके जो सरकार से कदम से कदम मिला करके चलना चाहिए? थोड़ा आप दो कदम पीछे हट जाते, घर चले जाते, कुछ दिनों के बाद फिर से आंदोलन हो जाता क्या?
देखिए देखिए देखिए, ये जो प्रधानमंत्री जी कह रहे हैं कि ये किसानों को हटा देंगे, मैं कहना चाहता हूं कि जुगत भी मत कर देना, दुस्साहस भी मत कर देना किसान को हाथ लगाने की, क्योंकि किसान अगर अपना मर्यादा भूल गई, अपने बाँध को लांग गया, तो मैं समझता हूँ कि बहुत सी सरकारों को अगर किसान ने बनाया है तो उखाड़ कर फेंक भी देगा, उखाड़ कर फेंक भी देगा। मैं बार-बार ये कहना चाहता हूँ, हम यहाँ पर हमें हटाने की कोशिश, नाकामयाब कोशिश न की जाए।
इससे पहले भी कई बड़े बड़े आंदोलन हुए हैं सर, सारे आंदोलन को हटाया गया, कैसी बातें कर
नहीं तो ये, ये आंदोलन को क्या आपको ये आंदोलन नहीं है? ये पहले तो इसे आंदोलन समझने की भूल मत कर दी जाए। ये एक जन क्रांति है। ये भारत को गरीबी, मुफलसी, बेरोजगारी, किसानों के आत्महत्या से उबारने का ये आंदोलन है। ये कोई भी ये मत समझ ले कि ये सिर्फ और सिर्फ आंदोलन है।
एक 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 चीज़ बताइए, आप कह रहे हैं कि इस आंदोलन को जो है और आंदोलनों से ना जोड़ा जाए, तो मेरा एक सवाल है कि जिस तरीके से जो बड़े बड़े आंदोलन हटाए गए हैं, किसी न किसी तरीके से देखा जाए, सरकार जब एक बार एक्शन में आती है तो बड़े बड़े आंदोलनों को सफाया कर दिया जाता है। तो जिस तरीके से ऑपरेशन क्लीन स्वीप चलाया जा रहा है, क्या नहीं लगता आपको कि इस तहत जो है ये ये भी उखड़ के चला जाएगा आंदोलन?
देखिए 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 मेरे भाई, ये आंदोलन अब जन क्रांति बन चुकी है और प्रधानमंत्री अगर ये सोच रहे हैं कि इस आंदोलन को हटाया जा सकता है, ये आंदोलन शाहीन बाग की तरह से उखाड़ कर फेंका जा सकता है, तो मैं ये बता देना चाहता हूँ कि ये आंदोलन नहीं, ये देश की भावना है। ये गरीब किसान मजदूर दलित दबे हुए कुचले हुए लोगों की आशा उम्मीद है। सत्ता के नशे में चूर प्रधानमंत्री ये सोच लिया है कि लोकतंत्र में ये भगवान बन चुके हैं, लेकिन ऐसा नहीं है। इसी किसान ने कालांतर में बहुत बड़े बड़ी सरकारें बनाई भी हैं और बहुत बड़ी बड़ी सरकारों को जमींदोज किया है। ये गरीब किसान मजदूर की ताकत है। आप ये बताइए कि क्या कीड़ा काट रहा है सरकार को कि हम शांतिपूर्ण हैं, अहिंसक हैं, फिर भी हमें हटाने के? तो आप समझ सकते हैं कि कितनी बड़ी साजिश जो है ये सरकार कर रही है। और कुचले हमें, भाई हम तो चाहते हैं कि हमें कुचला जाए, तभी तो जनता ये, ये जब कुचलेंगे, ये जब निहत्थे किसानों को ऊपर गोलियाँ चलाएँगे, लाए पत्थर चलाएँगे, उन्हें मारेंगे, तभी तो इस देश की जनता समझेगी कि आज सत्ता में चौकीदार को नहीं बैठाया है, आज सत्ता में हिस्सेदार को बैठा। आप बताइए ना साहब, उज्ज्वला योजना की बात करते हैं, इस महामारी में सब्सिडी हटा लिया गया, पेट्रोल डीजल के दाम बढ़ा दिए गए, लोग मर रहे हैं, लोगों के पास रोजगार नहीं है, और हिंदुस्तान के प्रधानमंत्री को संबोधन करेंगे। अमित शाह जी की दो रैली, दो रोड शो है इस, इस, इस इतने भयानक महामारी में। I want to say this, the prime minister of this country has totally failed.
to address the problems of very common people of this country. And the fact of the matter is that the country is going through an unimaginable pain. I want to say unimaginable pain. People are suffering, people are dying. The hospitals are running out of beds. No oxygen is there. The entire healthcare has collapsed. And for this, the one person is only responsible. The one government is only responsible. The Prime Minister is responsible. और मैं समझता हूं कि इस आधार पर हिंदुस्तान के प्रधानमंत्री को नैतिकता के आधार पर इस्तीफा दे देना चाहिए। नहीं चाहिए ऐसा प्रधानमंत्री जिसको अपने देश के लोगों की चिंता नहीं है। हम अभी इधर कैमरा पैन करिए, हम फिर से कल तूफान आया था, बहुत से टेंट्स उजड़ गए थे, हमने फिर से बांस के और लोहे के पक्के टेंट्स, मैं समझता हूं कि वो जेसीबियां रोड उखाड़ लेंगी लेकिन वो टेंट नहीं उखाड़ पाएंगी। और वो टेंट नहीं है, वो क्रांति की टेंट्स हैं, वो कोई सत्ता कोई बेईमान नहीं उखाड़ पाएगा। और किसान जो है हमेशा से मार्गदर्शन दिखाया है इस देश को नहीं। आप ये बताइए कि आज दुनिया ने किसान के दिल की बात को सुन लिया। रेहाना से लेके दुनिया के बड़े-बड़े जो है सूर वीरवा ग्रेटा थनबर्ग तक को दया आ गई, लेकिन इस संवेदन प्रधानमंत्री को दया नहीं आई। हमें इस संवेदनहीन प्रधानमंत्री के अंदर दया लानी है।
एक फ़ोन कॉल की दूरी पे जो है बार बार जो है अब ट्रेड ट्रोल हो रहा है एक वीडियो जो है सोशल मीडिया पे कि प्रधानमंत्री मोदी जी ने जब कहा था कि एक फ़ोन कॉल की दूरी पे है तो इतना समय निकल चुका है और किसानों और सरकार के बीच में जो है वार्ता हुई, तो अब आखिरी वार्ता के बाद और आपका जो समय है लगभग तीन महीने का समय तो निकल चुका है, लेकिन आप लोगों ने फ़ोन किया नहीं कुछ किया। अब सरकार जो है वेस्ट बंगाल गई हुई है, तो क्या वेस्ट बंगाल से आने का आप लोग इंतजार कर रहे हैं कि तब बातचीत होगी या क्या तैयारी है?
एक फ़ोन कॉल की दूरी तो बड़े आसानी से आप कह देते हैं, लेकिन यहाँ जो साढ़े तीन सौ किसान तिल तिल मर रहे हैं उस पे, और, और हम पूछना चाहते हैं कि हमारी लड़ाई किसी प्रधानमंत्री से नहीं है, हम सरकार नहीं उखाड़ना चाहते हैं, हम अपनी सीधी सीधी बात करने आए हैं। ये तीनों किसान विरोधी काले कानून वापस करने आए हैं। हमारी मांगे हैं कि हम मिनिमम सपोर्ट प्राइस, भाई मैक्सिमम नहीं मांग, मांग रहे हैं भैया, हम मिनिमम मांग रहे हैं, हम एमएसपी की गारंटी मांग रहे हैं। अगर ये प्रधानमंत्री कहते हैं कि एमएसपी था, एमएसपी है और एमएसपी रहेगा, तो ये बताइए कि पर्चे पे लिखने में क्या जा रहा है कि एमएसपी का ये दाम है, क्या लिखने में जा रहा है? What is the problem is in writing and giving a guarantee to the people of this country? What is the problem? हाँ, जो बात आप कह रहे हैं उसको लिखित में आपको दे देनी है। देखिए, मंशा आप नहीं समझ रहे हैं, ये पहले ही ये सरकार उद्योगपतियों के हाथ में बिक चुकी है।
ये सरकार पहले ही इन्होंने जो है बड़े बड़े करोड़ों अरबों के गोदाम बना चुके हैं ये। ये इस देश को कॉरपोरेट गुलामी में झोंक चुके हैं। ये कैसे कदम, अरे भाई तानाशाह तानाशाह थोड़ी रह जाएगा अगर वो जनता की बात मान लेगा, अगर वो उसके अंदर करुणा आ जाएगी। ये तानाशाही हो गई है। ये लोकतंत्र, देखिए आंदोलन है, था और रहेगा, और मैं लिखित में देने को तैयार हूँ।
तो आप लोग फ़िलहाल ऐसे रहने वाले हैं फ़िलहाल। तो ऑपरेशन क्लीन के तहत जो
ऑपरेशन क्लीन देखिए इनकी झुंझलाहट है, और आए ये, इनको हम जवाब दे देंगे, क्योंकि इस बार ये किसान की किसान की मर्यादा को ये नहीं रोक पाएँगे, किसान की बाँध को ये नहीं रोक पाएँगे।
आप कह रहे हैं, आप कह रहे हैं।
मैं बार बार कह रहा हूँ, भावनाओं में हूँ मैं, मैं शब्दों से खेल जाऊँगा तो ये गलत हो जाएगा। मैं बार बार कह रहा हूँ कि देखिए किसान किसान की सहनशीलता को उसकी कमजोरी न समझा जाए।
नहीं नहीं।
हमने 28 तारीख को दिखा दिया है, हमने 26 तारीख को दिखा दिया है कि चंद भर मुट्ठी भर तानाशाह और उनकी जो है तानाशाह फौज किसान को नहीं रोक सकती है। मैं कह रहा हूं आपसे और प्रधानमंत्री से फिर कह रहा हूं कि आप जो है दुस्साहस मत करिए साहब। हम प्यार से इस आंदोलन को चलाना चाह रहे हैं। हमें भगत सिंह मत बनने दीजिए, हमें चंद्रशेखर आज़ाद मत बनने दीजिए। धन्यवाद, thank you.